Dear student, welcome to the class physics. Dear student, today we are going to start Newton's third law of motion. Dear student, in previous lecture, we discussed Newton's first law of motion and Newton's second law of motion. Dear student, ये भी एक विस्चन है, ये जो Newton's first law of motion है, Newton's second law of motion है, Newton's third law of motion है, इसको हम collectively केते हैं Newtonian mechanics या classical physics. So dear student, ये जो Newton's first law of motion है, Newton's second law of motion है, और Newton's third law of motion है, ये कब वेलेड है और कब वेलेड नहीं है, ये कब हम इपलाई कर सकता है और कब हम इपलाई नहीं कर सकते हैं. तो dear student, ये इसके लिए दो कंडिशन है, इसको हम limitation भी कहते हैं इसी वज़ा से, classical physics पेल हुआ और quantum mechanics शोरू हुआ. Quantum mechanics का जो शोरूआत है, 1905 या 1901 से शोरूआता quantum physics. तो इसके क्या है, इसका वज़ए ये है, ये जो Newtonian physics है, ये पेल हुआ. Number 1, हम Newton mechanics या Newtonian mechanics या Newton पसला, सेकनला और तला तब इस्तिमाल कर सकता है, जो हमारा प्रेमा प्रेपरेंस इनर्शल हो. हमारा प्रेमा प्रेपरेंस क्या हो? इनर्शल हो. प्रेम आ प्रेप्रिंस क्या चीज़ है अ क्वार्डिनेट सिस्टम एनी क्वार्डिनेट सिस्टम with the help of which we can measure the position of an object let's suppose यह एक अबजिक्ट A है और मैं यहाँ से measure करना चाहता हूँ यह measure कर रहा हूँ तो हमारा यह axis है x axis यह axis है y axis और यह जो आप लोगों की तरफ है यह axis है हमारा z axis तो इसी क्वार्डिनेट सिस्टम को हम क्या कहते है प्रेम आ प्रेप्रेट कहते है तो वो हमारा प्रेम आ प्रेप्रेंस कब inertial होगा या मैं रेस्ट में हूँ या molecules में लिकिन योनिपाer motion में हो तो इसको हम क्या कहते है, इनर्शन प्रेम अप्रेपरेंस, दूसरा जो हमारा पॉइंट है, जो अब्जिक्ट मोशन कर रहा है, उसका स्पीड अप्लाइट से कम होने चाहिए, यह जो सर अइंस्टाइन ने 1905 और 1915 में दू तियोरी पेश किया 1905 में Special Theory of Relativity पेश किया और 1915 में General Theory of Relativity So 1905 में Special Theory of Relativity बहुत Small Particle के अबजिप्ट के लिए थे यह जो तियोरी था बहुत Small Object के लिए था जिसका मास बहुत ज्यादा कम हो और जिसका स्पीड बहुत ज्यादा के बराबर हो तो यह स्पीड अपलाइट उसी Special Theory of Relativity का पस्ट पासूलेट है पस्ट पासूलेट है तो अगर कोई अब जिद हमें Newtonian Mechanics एपलाई करना है तो इसका स्पीड स्पीड अपलाइट से कम होने चाहिए तो तब हमें Newtonian Mechanics एपलाई कर सकता है Dear student, Newton थर्ला आप मोशन का स्टेटमेंट क्या है Every action have a reaction Action and reaction both are same in magnitude and opposite in direction जब हम क्लास second year में थे तो वहाँ हमने English के अंदर ड्रामे पढ़ा तो Shakespeare का एक ड्रामा था एक बादशा था उसके चार या तीन बेटी है थी तो उस बाचा ने हर एक बेटी से पूचा का आप मुझ से कितना प्यार करते हो आप मुझ से कितना मुझ से कितना मुझ से करते हो तो तीन तीन बेटी उने कहा हम आप से बहुत ज्यादा प्यार करते हैं लेकिन एक ने कहा का मैं आप से इतना प्यार करता हो जितना आप मुझ से करते हो तो उसने बाचा ने ये बात सुनकर उसने अपने रियास्त में निकाला का आप मुझसे इतना प्यार क्यों करती हूँ आप मुझसे इतना प्यार करो जितना क्या करें जिसका हद मालूम नहीं हो तो इसकी बेटी ने उसको कहा क्या है ये नेचर है जितना प्यार आप मुझसे करती हूँ इतना प्यार में आप से करते हूँ तो जितना आप action करते हूँ इतना आपको reaction मिलेगा बट action और reaction क्या होगा action और reaction होने चाहिए opposite and direction dear student let's suppose ये भी एक question है अगर action और reaction बोट are same in magnitude और opposite and direction में हो तो ये एक दूसरे को cancel क्यों नहीं करते हैं जिस तरह मेंने newton फसला motion में बताये का जिसम हमेशा risk में रहेगा अगर जिसम कोई जिसम risk में हो हमेशा risk में रहेगा और जिसम motion में हो तो हमेशा uniform विडास्टी के साथ motion करेगा जब तक कब तक ये इस तरह करेगा जब तक उस पर unbalance force unbalance force act ना करे अगर balance force act करें तो यह जिसम का state chain नहीं हो सकता, यह possible नहीं है, तो वहाँ balance force था, एक पोर्स था, एक अबजिक्ट था, एक तरब से क्या था, एसा मैंने diagram ट्रा किया, कि यह एक अबजिक्ट है, इस पर 10 newton force, 10 newton force यह टुवर्ड, left push कर रहा है, और यह क्या है, यह भी 10 newton force है, 10 newton force है, और यह इसको right की तरफ move करना चाते है, push up करना चाते है, तो दोनों force क्या है, opposite direction में है, और magnitude में क्या है, सेम है, तो इसका net force क्या था, 0 था, तो जिसम का state chain नहीं हो सकता था, उदर, तो dear student, यहाँ क्या है, यहाँ action और reaction दोनों सेम है, और opposite direction में है, तो एक दूसरे क क्यों क्या नहीं कर सकते है, एक दूसरे को क्यों cancel नहीं करते है, तो dear student, यह जो मैंने note लेकिया note, यह जहन में रख लो, और copy में क्या अपने note book में भी note कर लो, action and reaction, occur at the same time, जब आपने action किया, तो उसी time पे आपको reaction मिलेगा, यह इस तरह नहीं है, कि किसी ने मुझे एक तपड लगाया, तो इसाब बराबर हो गया, हमारे daily rules, मना जिन्दिकी में क्या है, यह इसाब किताब बराबर हो गया, लेकिन physics में इस तरह नहीं, मैं यह कह सकता हूँ, कि किसी ने मुझे एक तपड लगाया, तो हमारा जो pace है, उसने reaction किया, तो यह भी सही है, लेकिन इस तरह नहीं है, कि किसी ने मुझे एक तपड लगाया, और मैंने भी इसको एक तपड लगाया, तो action और reaction यह Newton तरला है, नहीं, यह Newton तरला नहीं है, physics में क्या है, action और reaction का आकर होना at the same time होना चाहिए, दूसरा क्या है, हर force में, नहीं हर force में, universe में जितना भी चीज़ी है, हर एक का जोड़ा होता है, हर एक का क्या होता है, जोड़ा होता है, इसी तरह हमारे physics में, हर एक force, हर एक force क्या होता है, peer में exist होता है, both action and reaction add at the different object, इसी तरह, यहां देख लो, balance force में, action और reaction, दोनों, एक ही अबजिक्ट पे लग रहा है, लेकिन, हमारा जो Newton तरला आप मोशन है इस तरह लिए action और reaction दोनों different object भी act करेगा, जिस तरह हमारे हाथ में बाल है, और मैंने बाल को पेंगा और वाल ने वापस टेकराया, तो बाल ने वाल पे क्या लगाया, बाल ने वाल पे action किया, और वाल ने बाल पे reaction किया, तो दोनों object क्या है, different है, action वाल है, और reaction वाल है, तो इसी तरह हमारा जो action और reaction है यह क्या होगा यह क्या होने चाहिए यह different object पे act होना चाहिए यह second number the peer forces must have the same nature the peer forces must have the same nature हमारे universe में कितना forces है strong force है weak force है weak force है gravitational force है और nuclear force है तो dear student इसी तरह नहीं है का हमने action पे gravitational force किया और reaction में हमें मिलेगा fraction force इसी तरह नहीं है अगर आपने action gravitational force पे किया तो आपको reaction भी gravitational force के पाम में मिलेगा इसी तरह नहीं है दोनों का क्या है दोनों peer का nature same होना चाहिए तो dear student, मैं example के साथ आप लोगों को समझाना चाहता हूँ ये हमारे पास service है, क्या है? service है और हमारे service में एक object है इसका mass क्या है? M है ये एक service है और service के उपर मेंने क्या रखा? एक mass रखा तो जाहिर बात है और ये अर्थ है let's suppose ये हमारे एक table है क्या है? अर्थ है dear student, ये जो mass M है और ये अर्थ service है और ये table है तो इस पर इस mass अर्थ की वज़ा से इस mass पर एक force लगेगा उसका नाम है gravitational force W is equal to M G ये अर्थ क्या करना चाहते हो? ये जिसम अपनी तरफ केजना चाहते है ये अर्थ क्या करना चाहते है? अर्थ चाहता है कि ये जिसम हमारे तरफ आज जाता है लेकिन यहाँ एक क्या होगा? एक normal force भी होगा जो क्या है? ये normal force क्या है? ये service पे लगाता है ये जो weight W है ये अर्थ की वज़ा से है किसकी वज़ा से? अर्थ की वज़ा से है अर्थ ये चाहता है ये बाड़ी चाहता है अर्थ चाहता है कि ये बाड़ी मेरी तरफ आ जाता है लेकिन बाड़ी उसी rate पे बाड़ी उसी rate पे अर्थ पे एक force लगाता है और वो force क्या है? एक एन है तो हमारा action, reaction, क्या है, action हमारा क्या है, mass object पे है, और reaction हमारा क्या है, earth पे है, तो इसलिए दोनो दोनों जब दोनों पोर्सिंज कइता लेकिन आख़एक एक दूसरे को कैंसर नहीं क्या तो बाडवी में मोशन शूरू वने इक नहीं एक बता सकता है कब एक object motion करेगा और कब एक object risk में रहेगा यह हमें बताएगा Newton से करना आप motion Dear student अगर मैं Newton से करना को apply करूँ जितना हमें जा रहा है जमीन के सरपेस पे तो जितना पोर्स हमने जमीन ने हम पे लगाया तो इतना ही पोर्स हमने जमीन पे लगाया जितना पोर्स जमीन ने हमें लगाया क्या है उपर की नीचे की तरफ केंचो मेरी तरफ आजाओ उतना ही पोर्स हमने जिस जमीन पे लगाया तो क्या जमीन हमारी तरफ क्यों नहीं आती हम जमीन की तरफ जाता है लेकिन जमीन हमारे की तरफ क्यों नहीं आती लेकिन क्या है एक्जेक्टली हम इतना Pors लगाता है जितना Pors हमें जमीन आम पे लगाता है Dear student इसलिए मैंने बताया कि जब कुई जिसम मोशन में हो या रिस्क्ट में हो तो ये हमें Newton's से कंडला आप बताता है मैंने जमीन ने मुझे मुझे पर क्या पॉर्स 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 प तो मैं लिख सकता हूँ का MA is equal to MA जमीन ने हम पर जो पोर्स इपलाई किया हमने उतने पोर्स पर जमीन को अपनी तरफ खेंचाने की कुशिश दिया लेकिन जमीन क्यों मोशन नहीं करते हमारी तरफ मास अप अर्थ बहुत ज्यादा है जब मास बहुत ज्यादा हो तो एक्सिलेरेशन कितना होना चाहिए बहुत ज्यादा कम होना चाहिए हमारे मास हमारे कीमित के निजबत में जमीन का मास बहुत ज्यादा है तो इसलिए हम जमीन की तरफ जा सकता है लेकिन जमीन हमारे तरफ नहीं आ सकता है तो इसलिए हमारा मास चोटा है लेकिन हमारा क्या है एक्सिलेरेशन बहुत बड़ा है तो डियर स्टुडन इसका प्रिक्टिकल एक्जम्बल क्या है इसका प्रिक्टिकल एक्जम्बल है एक राकेट उपर जा रहा है तो राकेट से क्या दूआ निकल रहा है तो इसको हम क्या कहते है एक्षन कहते हैं और जो हवा इसके उपर लगाता है उसको रेक्षन कहते हैं हमारा जो बालून है जब हमने चोड़ा तो हवा एक ही तरफ जाता है और बालून दूसरी तरफ जाता है तो यह है न्यूटरन से तर्डा का प्रेक्टिकल एक्जाम्बल तो डियर स्टूडल आप लोगों के समझ में आ गया होगा डू स्टुडी विश्नु बेस्ट आफ लग